नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की रैबिजोल DSR कैपसूल का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है? रैबिजोल DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए? और रैबिजोल DSR कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? रैबिजोल DSR कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिद की मात्रा को कम करता है. रैबिजोल DSR कैपसूल का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर रैबिजोल DSR कैपसूल का उपयोग किया जाता है. Rebizol DSR Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्ने दवाओं के साथ दवाओं की वजह से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उप्योप की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्टर रेबिजोल डी एसार कैपसूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादातर एंटी बायोटिक दवाओं के सामाने साइड इफेक्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेत में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वजह से ये side effects ना हो। इसलिए आपका डॉक्टर रैबिजोल DSR कैपसूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा रैबिजोल DSR कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गेस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सींड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सींड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। वेलोज डी एक ब्रैंड नेम है। रैबिजोल DSR कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। रैबिजोल DSR कैपसूल के अंदर सॉल्ट कमकोजीशन, रैबिप्राजोल 20 एमजी और डोमपेरिडोन 30 एमजी होता है। दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नग भूले। अब हम डिसकस करेंगे की रैबिजोल DSR कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर रैबिजोल DSR कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। रैबिजोल DSR कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। लेकिन रैबिजोल DSR कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको रैबिजोल DSR कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना रैबिजोल DSR कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि रैबिजोल DSR कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रैबिजोल DSR कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में रैबिजोल DSR कैपसूल की वजह से कुछ सामानने साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुह में सूखापन, सिर्दर्द, शरीर की मांस पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद दस्त होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा रैबिजोल DSR कैपसूल की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लम्मे समय तक रैबिजोल DSR कैपसूल का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक रैबिजोल DSR कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आईरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सलाः के बिना रैबिजोल DSR कैपसूल को दो सबता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार रैबिजोल DSR कैपसूल को लेने से ओस्तिोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. ओस्तिोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डि रिस्क स्भी हो जाती है रैबि ISO Its réal capsule की वजह से ऑस्टियो पो रोसिस तभी होता है जब रैबि oh Person닥 का सेवन लगाता एक साल यह उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार रैबि इस रैबि आपसुल का सेवन करते हैं तो इसकी वजह से भी ऑस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैविजोल DSR कैपसूल को ले रहे हैं। तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लीमेंट्स डॉप्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियो पोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके। या आपको कैल्शियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुभा की धूप में बैठना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं रैबिजोल DSR कैपसूल को ले सकती है या नहीं। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैबिजोल DSR कैपसूल का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है. लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिजोल डिये सार कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिजोल DSR कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिजोल DSR कैपसूल को नहीं लेन चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रैबिजोल डीसर कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सक कर देखने को लिए प्रश्न है तो कर देखने को लिए तो आपका रापका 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 रापक